नमस्कार दोस्तों, welcome to world affairs. मैं हूं Prashant Dhawan. Now recently France से एक काफ़ी खराब न्यूज़ आई है। फ्रांस की एक कोर्ट ने जजमेंट ये दी है कि Cairn Energy जो यूके बेस्ड कंपनी है, ये जब्त कर सकती है भारत सरकार की 20 संपत्तियां जो हैं फ्रांस में। ये ज़्यादातर कई फ्लैट्स हैं, कई प्रॉपर्टीज़ हैं और ये अभी के लिए फ्रीज कर दी गई हैं। अगर इंडिया यहाँ पर अपील करके केस नहीं जीतता तो ये सारी प्रॉपर्टी जो भारत सरकार की है, जो हमने परचेज करके रखी थी फॉर डिप्लोमेटिक मिशंस और काम के लिए, ये चली जाएगी यूके की कंपनी Cairn Energy को। नाउ हालांकि भारत सरकार ने ये कहा है कि हमको ऑफिशियली कोर्ट का ऑर्डर यहाँ पे अभी तक आया नहीं है, मगर प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया ने सबसे पहले यहाँ पर रिपोर्ट किया है और ये कहा है कि ब्रिटेन की कंपनी Cairn Energy ने सिक्योर कर लिया है French court में ऑर्डर और भारत सरकार की जो प्रॉपर्टी थी 20 प्रॉपर्टीज इन फ्रांस, ये निकल गई है हमारे हाथ से। ये एक बहुत ख़राब न्यूज़ है, एम्बेरसमेंट है, ह्यूमिलिएशन है एक टाइप की हमारे देश के लिए। और मैं इस टॉपिक पर कई वीडियोस पहले भी बना चुका हूं। मुझे याद है छः महीने पहले मैंने World Affairs से बनाई थी ये वीडियो कि भारत को चुकाने होंगे 1.2 billion dollars in Cairn Energy case. उसके बाद मैंने एक और वीडियो बनाई थी तीन महीने पहले और मुझे याद है दोनों वीडियोस में कुछ लोगों ने मुझे ये भी कहा था, अरे सर कुछ नहीं होगा, प्रॉपर्टीज़ हमारी हैं, हमारे पास रहेगी, ये ज़रा कुछ कर नहीं पाएंगे। मगर मैंने आपको बताया था कि ये केस इंटरनेशनल कोर्ट में गया है, वहाँ से जजमेंट आई है, भारत सरकार के लिए यहाँ पर बचना मुश्किल होगा। नाउ जो ये पूरा किस्सा है बहुत ही सिंप्लीफाइड और आसान लैंग्वेज में आपको बताता हूँ। Cairn Energy यूके की कंपनी, ये भारत में आई थी। इसने भारत में काम करना स्टार्ट किया था 2006 में। ये प्राइमरली काम करते हैं ऑयल और नेचुरल गैस के बिजनेस पे। राजस्थान में कुछ डिस्कवरी भी करी थी इन्होंने नेचुरल गैस की, मगर ज़्यादा इनका बिजनेस बहुत ही लंबे समय तक यहाँ पर चला नहीं। इन्होंने यहाँ पर डिसाइड किया कि यहाँ पे इंडिया को अभी के लिए छोड़कर यूरोप में ही फोकस करते हैं। मगर जब तक ये यहाँ पर थे, करीब 2006 से लेकर 2010 के आसपास, इन्होंने काफ़ी बार शेयर्स ट्रांसफ़र भी किए थे Cairn Energy इंटरनेशनल और केन इंडिया के बीच में। इनको लगा कि अभी के लिए इंडिया में कोई टैक्स का इशू तो है नहीं शेयर्स के ट्रांसफ़र को, तो इन्होंने यहाँ पे शेयर्स ट्रांसफ़र कर दिए और कुछ ट्रांजैक्शंस करी। अब भारत सरकार ने क्या किया, मार्च 2012 में इंट्रोड्यूस कर दिया रेट्रोस्पेक्टिव टैक्स। अब जो ये शब्द है ना, बहुत ही आपको सिंप्लीफाइड तरीके से समझा रहा हूं। रेट्रोस्पेक्टिव टैक्स, इसको देखना। रेट्रोस्पेक्टिव होता है इन द पास्ट, पहले जो हुआ था। अगर आपको इंग्लिश में एक सेंटेंस बोलना है कि अगर मैं पीछे मुड़ के देखूं तो शायद मेरी ही गलती थी, मैं गलत था, तो आप कह सकते हैं in retrospect I was wrong. तो रेट्रोस्पेक्टिव टैक्स भी ऐसा ही होता है कि जब ये टैक्स बना उससे पहले की जो डेट है, उससे पहले का जो टाइम है, वहां पर भी ये टैक्स लगेगा। मतलब कि मान लो कि कल मैं बाहर निकलता हूं एक ब्लैक टी शर्ट पहन के, परसों फिर सरकार एक नया लॉ पास कर देती है कि जो भी ब्लैक टी शर्ट पहन के निकलेगा उस पर हज़ार रुपये का फाइन लगेगा। अब मैं यहाँ पे कह सकता हूँ कि मैंने तो ब्लैक टी शर्ट पहनी थी लॉ पास होने से पहले, मगर सरकार यहाँ पे कह सकती है कि ये तो रेट्रोस्पेक्टिव टैक्स है, कि मतलब कि पहले भी अगर किसी ने ब्लैक टी शर्ट पहनी है तो उस पर भी हम लगा सकते हैं टैक्स। तो सरकार ने भी यहाँ पर यही किया कि इंडिया को ये कहा कि आपको देना होगा टैक्स, मगर यहाँ पे जो ये कंपनी है ये मानी नहीं। इन्होंने कहा कि नहीं, हमने यहाँ पर टैक्स पे नहीं करेंगे, ये गलत है। इसके रिस्पॉन्स में भारत सरकार ने इनके बहुत सारे जो शेयर हैं ये कर दिए फ्रीज। और ये सब देखते हुए Cairn Energy ये चली गई इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन में और वहां पे कर दिया भारत सरकार पर केस के गलत तरीके से इन्होंने हम पे टैक्स लगाया है और अब इन्होंने हमारे शेयर्स भी यहाँ पे कर लिए हैं जब्त। अब यहाँ पे आप कह सकते हैं कि जो ये रेट्रोस्पेक्टिव टैक्स वाला सिस्टम है ये है तो कुछ हद तक अजीब कि मतलब पहले की जो डेट्स है वहाँ पर भी हम लगा सकते हैं ये टैक्स। इंटरेस्टिंग बात यहाँ पर यह है कि जो लोग उस वक्त सरकार चला रहे थे, आज के समय 2020-21 में वो खुद कह रहे हैं कि रेट्रोस्पेक्टिव टैक्स एक बहुत ज़्यादा ख़राब निर्णय था। ये देखिए आप कह सकते हैं उस वक्त यहाँ पे फाइनेंस मिनिस्टर थे पी चिदम्बरम साहब, उन्होंने I think revenue ज़रा जनरेट करने के लिए ये कर दिया था। बाद में पता लगा कि कंपनीज यहाँ पे झुकती नहीं है और इंटरनेशनल कोर्ट में अगर ये केस चला जाता है तो कंट्री ही हारती है, कंपनी जीतती है ज़्यादातर। तो आप कह सकते हैं कि इंडिया ने खुद पर ही ये चोट डाली थी रेट्रोस्पेक्टिव टैक्स को लेकर। एक तो इस पे वोडाफोन का केस है, उसके अलावा केन इंडिया का केस है और काफ़ी इस पर आर्टिकल भी पब्लिश हुए हैं इन द पास्ट कि लिटरली इंडिया ने बिना बात पर अपनी बेइज्जती कराई है इंटरनेशनल लेवल पर रेट्रोस्पेक्टिव टैक्स के इशू को लेकर। अब यहाँ पर मैं ये नहीं कह रहा कि सारा ब्लेम यहाँ पे जाता है यूपीए टू गवर्नमेंट पे और डॉक्टर मनमोहन सिंह जी ये सब अवॉइड कर सकते थे। जब बाद में अगली सरकार आई, एनडीए वन जब आई, जहाँ पे फाइनेंस मिनिस्टर थे अरुण जेटली जी, इन्होंने भी ये कहा तो था कि रेट्रोस्पेक्टिव टैक्स गलत तरीके से लागू किया गया, मगर इन्होंने भी ऑल टुगेदर पूरा इशू रिजॉल्व नहीं करवाया। रेवेन्यू का लालच हर सरकार को होता है, तो उन्होंने यहाँ पर यह कहा कि चलो ठीक है, हम प्राइवेट कंपनीज को एक ऑफर देते हैं, इंटरेस्ट पेनल्टी वगैरह वो सब हम हटा देंगे, सीधा जो मेन आपको टैक्स पे करना है वो पे कर दो। Cairn Energy इस पर भी नहीं मानी, उन्होंने कहा कि नहीं, ये टैक्स ही गलत है, गलत तरीके से लागू किया गया है, हम सीधा इंटरनेशनल कोर्ट में इंडिया के खिलाफ केस जीतेंगे और तुम लोग यहाँ पे पे करोगे हमको डैमेजेस। और फिर यहाँ पर हुआ यही, नेदरलैंड्स में जो परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन है वहां पर यह केस गया और यहाँ पर Cairn Energy ये केस जीत गई। ना इसके पीछे जियोपॉलिटिक्स कुछ इन्वॉल्व नहीं है, ये सिंपल केस है लॉ का। यहाँ पे बोरिस जॉनसन, इमानुएल मैक्रों, ये लोग यहाँ पर कुछ कर नहीं सकते। तो अभी के लिए भारत सरकार को यहाँ पर 8,840 करोड़ के आसपास पे करने हैं टू Cairn Energy. इसमें से ज़्यादातर इनके जब्त शेयर ही हैं, वही हमको वापस कर देने हैं, मगर फिर भी भारत को भी अपनी तरफ से कई करोड़ों रुपए एक्स्ट्रा ये पे करने होंगे Cairn Energy को। ना इंडिया के पास यहाँ पे ऑप्शन थी, केस हार गए, सीधा सीधा यहाँ पर पे कर देते, मामला ख़त्म करते, मगर इंडिया ने यहाँ पर यह कहा कि नहीं अभी बातचीत करते हैं। तो यहाँ पर इंडिया के फाइनेंस सेक्रेटरी ने इनको इन्वाइट किया, Cairn Energy के सीईओ को, बातचीत हुई, इन्होंने कहा कि मीटिंग काफ़ी कंस्ट्रक्टिव थी, मगर अब साफ साफ लग रहा है कि Cairn Energy को जल्द से जल्द अपना पैसा वापस चाहिए, ये नेगोशिएट नहीं करना चाहते, इसलिए ये दुनिया भर में जाकर जो भी कोर्ट्स हैं, चाहे यूएसए का कोर्ट, यूके का कोर्ट, फ्रांस का कोर्ट, उनको यहाँ पर ये कह रहे हैं कि भारत सरकार की जो भी यहाँ पे प्रॉपर्टीज हैं उसको आप फ्रीज कर दो। हो सकता है कि उनमें से कुछ प्रॉपर्टीज आपको हमको देनी पड़े, क्योंकि इंटरनेशनल कोर्ट का हमारे पास यहाँ पे जजमेंट है, हमको 1.5 बिलियन डॉलर्स चाहिए फ्रॉम Indian government. तो उसी बेसिस पर यहाँ पे फ्रांस के कोर्ट ने पहली बार भारत की 20 प्रॉपर्टी कर दी है फ्रीज। और अगर भारत सरकार यहाँ पे अपील नहीं करती कोर्ट में और ये केस नहीं जीतती और अनफ्रीज नहीं कराती अपनी प्रॉपर्टी, तो 20 की 20 जो ये प्रॉपर्टीज़ हैं ये चली जाएगी Cairn Energy के पास। और इन द फ्यूचर भी ये बहुत बार होगा। ये एयर इंडिया की कई प्रॉपर्टीज़ हैं, भारत सरकार के कई होटल्स हैं, कई बिजनेसेस हैं बाहर, कई जगह और हमारी इन्वेस्टमेंट है, वो सब फ्रीज करवा सकता है Cairn Energy और उसके बाद ये वसूलेंगे अपने 1.4 बिलियन डॉलर्स। ना यहाँ पे आप पूछोगे ये सिर्फ हमारे साथ ही हो रहा है या फिर और देशों के साथ भी हो चुका है? देखिए और कंट्रीज़ के साथ भी हो चुका है। कंपनीज काफ़ी बार किसी कंट्री में निवेश करती है, इन्वेस्ट करती है, डिस्प्यूट खड़ा हो जाता है टैक्स को लेकर, पेनल्टी को लेकर, इन्वेस्टमेंट को लेकर, डिस्प्यूट रिजॉल्व करवाने के लिए ये परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन होता है, वहाँ पे जो भी जजमेंट होती है वो माननी पड़ती है। काफ़ी बार कंपनीज को भी नुकसान हुआ है और काफ़ी बार कंट्रीज को भी नुकसान हुआ है। और अगर यहाँ पे आप पूछना चाहते हैं कि क्या इंडिया अपनी 20 प्रॉपर्टीज बचा सकता है, तो इसका आंसर है हाँ। पाकिस्तान ने हाल ही में करके दिखाया था। रेको डिक केस के बारे में आपने सुना होगा। पाकिस्तान में एक जगह है रेको डिक, वहां पे एक बार माइनिंग के लिए इन्होंने एक कैनेडियन कंपनी को बुलाया, इन्होंने यहाँ पे कुछ इन्वेस्टमेंट करी, कुछ पता लगा यहाँ पे के रिसोर्सेज भी हैं, मगर बाद में पाकिस्तान ने इस कंपनी को लात मार के बाहर निकाल दिया। इसके रिस्पॉन्स में ये कंपनी गई फिर परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन में, वहां पर ये केस जीत गए पाकिस्तान के अगेंस्ट। और जिस तरीके से आज के समय Cairn Energy भारत सरकार की प्रॉपर्टी को जब्त करवा रही है, इन्होंने भी पाकिस्तान का एक बिलियन डॉलर न्यूयॉर्क का होटल है रोजावेल्ट होटल, ये भी फ्रीज करवा दिया था। फिर पाकिस्तान की गवर्नमेंट ने इसके रिस्पॉन्स में एक और केस फाइल किया और अभी के लिए अपना जो ये होटल है ये अनफ्रीज करवा दिया। तो पाकिस्तान ये कर सकता है, हम भी ये कर सकते हैं, डिपेंड करता है यहाँ पे कि किस तरीके से हम लोग अपना पक्ष रखेंगे इन द French court. और फाइनली यहाँ पर मैं ऐड कर दूं कि आप Unacademy के कोर्सेज परचेज कर सकते हैं फ्रॉम Unacademy डॉट कॉम। किसी भी एग्जाम की आप प्रिपरेशन कर रहे हैं, Unacademy डॉट कॉम पे जाओ या फिर Unacademy की जो ऐप है डाउनलोड कर लो, यहाँ पर रजिस्टर कर लो और यहाँ पे आप चूज कर सकते हैं the exam of your choice. अगर आप प्रिपेयर करना चाहते हैं फॉर यूपीएससी तो क्लिक ऑन यूपीएससी। और अगर आपका टारगेट है कि 2024 में एक प्रॉपर अटेम्प्ट आपको देना है तो आप परचेज कर सकते हैं Unacademy का 24 मंथ कोर्स। सिर्फ 3000 रुपीज़ पर मंथ में आप यूपीएससी प्रीलिम्स और मेंस की तैयारी कर पाएंगे, मगर ये प्राइस कभी भी पे मत कर देना। यूज़ करो यहाँ पे promo code PD10 and the prices will fall. So use the code PD10 and save money. So इसी नोट के साथ ये है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.